जो रास्ते में खेड़े लोंग हैं हमारा सम्माने साथियों से मानी मुगतिती महुदे का लाला के तौरा पस्ती जन्पत में बहुती भर्रकत भावे पिरोटन हो रहा है मुगतिती महुदे का माले अपन द्वारा स्वागत भुए हैं हम चाहते हैं कि हमारे बहुत समाज पार्टी के बहुती सम्मानी साथियों मानी मुगतित के सम्मान में एक स्वागत की पढ़ने का उन्होंने अग्रा किया है हम चाहते हैं कि मानी मिश्राजी के सम्मान में उन्होंके स्वागत में एक स्वागत की सम्मानी साथि द्वारा प्रस्थित किया जाएगा बहुत बहुता है बहुत बहुत धन्यवाद संचाला कर रहे मानिय दाप्टर बोटी के पाठी साहब एक्समेलसी मानिय में के अधिथी के स्वागत में गीत प्रस्टू करता हूँ स्वागत है अभी नंदन है वे वन दन दिश्टू कि अधिश्टू करते हैं कि अपने आए हुए सभी साथ्यों से रोग करें कि पांडाल में सभी पुर्सिया भी प्रत्वर्ट जो खाली है हैं वहां बैठें हमारे बाई तरफ भी मत परके बाई तरफ भी की जगह पुर्सियों से ब्रहवी दिखता है उसको भी वहां बैठेंगे काम करें किर्पया सांती और अर्शासन यह दोनों बनाने में सहोग करें हमारे कोई विजादी इस रास्ते पर खड़े न रहें मानी राश्टूर सही बहुत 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 आज प्रभुत समाच का सम्मेलन है और आल यहां पे मुख्य अतिज के रूप में आज यो पूरे प्रदेश में लगातार हम्जानते महीनों से कोई दिन नहीं बीद रहा है कि यह दिला दो दिला जो कारिक्रफ में कर रहे हूं हम लोग करें दार है 337 पिसरा जी प्रभुत समाच के लोग यहां बैठे हैं मैं आप लोग से हाथ जो कर रहा हूं आप लोग बैठ जाए और इतने वो खड़े हैं लोग भी बैठ जाए यहां आपके इससे एक आरे क्रफ सांग कूट फंसे चला है और इसकी जाड़े में इतना जरू कहना चाहता हूं और इसका जिसे कि बस्ती जनपर आपको अपने हाथों पर धिलों में रखता है केवल दो जिनके खाले क्रफ के इन लोग भटते इसका आपके आए सवागत की बस्ती आप लोग शांटी बनाने सवागत है अभी दंदन है वंदन मिश्राजी सवागत है अभी दंदन है वंदन मिश्राजी आपकी कातिर प्राण हमारे अरपन मिश्राजी बढ़ें कुमारी मायवती काले कर संदेश निकल पड़े हैं करने को परिवर्तन मिश्राजी सवागत है अभी दंदन है वंदन मिश्राजी आपकी कातिर प्राण हमारे अरपन मिश्राजी बढ़ें कुमारी मायवती काले कर संदेश निकल पड़े हैं करने को परिवर्तन मिश्राजी निकल पड़े हैं करने को परिवर्तन मिश्राजी जैज बहन माया जैज मिश्राजी पुन्रब रित्ती धिर से करो ऐ पर बूद जलो यूपी की सत्ता हाथ में लेकर शासक धिर से बनो दोगजार जब साथ में तुम आये पहना संदेखने वाले देखके तुमको रह गए दिल पुल दंदू वचन पे प्राण उटा देते प्रहमन मिश्राजी स्वागत है अभिनंदन है वंदन मिश्राजी शर्मा शुकला पाठक जी आये दुवेती जी जोशी जी और पाणे जी संद आये दुवेती जी देख चतुर मिर्टी आये आगे रूपे जी और पिवारी जी भी आये आगे चौबे जी और उपाठ्या जी भी आये आगे चौबे जी पर बुद्जनों का बने का फिर पर बुद्जनों का बना है फिर कट वंदन मिश्राजी स्वागत है अभिनंदन है वंदन मिश्राजी कि और चाथियों हमारे मान ये मुद्जनों की महोदे ने जब 23 तारीक को आयुद्धा में दर्शन पूजन किया और उसके बाद जब एक बहुत विशाल चंद सभाटों परकुत जनों की संबोधित किया तो वहीं से माहूल बना और आज मेडिया कह रही है कि जो भी लड़ेगा वो पहुजन समाज पार्टे से लड़ेगा दूसरे जंबार की लड़ाई मेंच इसलिए मैं वहाँ आयुद्धा से ये पंपियां आपक पहुचाता हूँ स्वागत है अभिनंदन है वंदन मिश्राजी मानिय मिश्राजी को मिला परसाथ आयोध्या से और मिला संतों का आशिव वाद आयोध्या से पिकुल आयोध्या से पूंका जब मानिय मिश्रा ने बी एस पी को मिला पिजय का स्वाद आयोध्या से विजय का लेकर आये हैं चंदन मिश्राजी स्वाधत है अभिनन्दन है वंदन मिश्राजी च्छाया बन कर संग रहते मानिन रुद्धून में कर्वी सर्थी सब दुख सहते मानिन कुल दूबे चलते न कुल जी संग जैसे अनुमन मिश्राजी स्वागत है अभिनंदन है वन्दन मिश्राजी स्वागत है अभिनंदन है वन्दन विश्राजी मानि ये ओपी तिरपाधी जी ने इखाना है माया पहल को यूपी कसी ये फिर से बनाना है मानि एवल जी चंद्राजी यूपी बचाना है माया पहल की यूपी के अंदर सकता लादा है मानि ये राज किशोर जी ने ये खाना है बस्ती मंदल के सारे प्रत्याशी जिताना है मानि ये खर्वारल साहब ने ये खाना है बाइस में पहना को भिजल का मुखुट पहनाना है बाइस में पहना को भिजल का मुखुट पहनाना है दिलने को आई आशिरवार गुर्जन मिश्राजी स्वागत है अभिनंदन है वन्दन मिश्राजी जय जय बहन माया जय जय मिश्राजी स्वागत है अभिनंदन है वन्दन मिश्राजी आपकी पाति प्राण हमारे अरपन मिश्राजी बहन कुमारी माया मती काले कर संदेश निकल पड़े है करने को पर बरतन मिश्राजी जय जय बहन माया जय जय मिश्राजी जय जय बहन माया जय जय भी एस्थी बहुत है स्वागत के बाद यहां उपस्तित हमारे बिद्वान प्रामण समाज के बहुत बैठे हुए हैं अब इस वागत करते हैं कि स्वास्ति बातन संख़जोनी और तिलग करके मानी मिश्राजी का अभरिंदम करें मानी मिश्राजी हमारे ब्रामण समाज के गोरों हैं ब्रामण कुल हूशन है और एक ऐसे हम दोनन को लेकर के चल रहें जिससे निश्चित रूप से 2022 में परियोटन हाउलेट परसंट संभव होगा हम बिद्धत जनर से प्रामणों से अपनी अम्रोप करते हैं प्राथरा करते हैं हरो, हरो परना परेड़ी है से अतल से हम रही हमंह DR. गल के करते हैं करते हैं सतकतत Riverside करते हैं मत्वत करते हिं करते हैं क अ झाल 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 गिस्वेनो देवा अवसाग मन्निह बदरं करडेपी सुर्वाम देवा बदरं पशिये माक्षा बुरिजाजतरा इस्थिरै रंगै कुष्टुवा गुंसतरो बिफ्यशे माहि देवा इतं जादायूशतमे नुशारदो आंधि देवा जतरा नशक्रा जरशंदानू नाम्वा पुत्रासो जतरापितारो भावं दिर्मानो मध्यारे रिखाता युरगंतो आधितर भ्योर आधितर अंतरिक्चम आधितर माताजा पिताजा पुत्रापिस्वे पंच जतराः आधितर जानाम आधितर जतर्वं अतर्वन नाम्वा दोहू शांतिरंदर्चकुण शांतिरे प्रेथविं शांतिरा हं भानत् gratis पत्याः ठांतिर किश्वे देवा है शांतिर्म्मा सांति सर्वकुन, शांति सांति रे वशांति सामा, सांति रे धी जतो यता, समीह सेता तो नो, आभायं को लोशन नहा कोर्परापियो, आभायं नहा पसुभिया सुसांति रभवतू। स्वास्ति वाचन के उपरांत, मैं मान्नी राज्शोर सिंगी पूर्मंत्रित प्रदे शरकार, शेयर लोग करना चाहूँगा भरवान पर्शुराप की प्रतिमा दे करके, आज के इस कारदर्ण के मुकति दी आज़री सिर्शति चन्विश्ची का संबाद करने का तश्क्रे शिराज्शोर सिंगी। इस पिशोर सिंगी पूर्मंत्री वीर से मिशागी। देवेत प्रता पूर्ट काम संबी। जराज़ बस्ति सिजय हिंगी। पुस्पा संबरही। इस पूर्मंत्री था मिशागी। जराज़ बस्ति सिंगे। कि मानमे मुबदिति का पिश्मिति चिन्द्वारा स्वागत संबाण हो चुका है अब हम चाहेंगे युप्तर प्रदेश के पूर्ट मंतरी जो इस कात्रम में कि मानित्या मश्मोरुद्रा विश्वे दिवास पेत्रिका तिलिकंदु प्रियच्छंतो धर्मका अर्थ सिध्धाई उत्तर प्रदेश सरकार के पूर्ट मंतरी अविस्टांदोलन में जैन्द मिश्रा जी अनुवान जी की पूर्ट क्या पता कर रहे जैन्द मिश्रा जी मेडिया मातों रहया आप रुपया मंच पराने करपा करें कि श्री लकुल दूबेजी से याद्रे करता हूं कि हाए हुए इस विशान संग्मेलन में उपस्तित हमारे प्रवत जनों को अपने दो सब्द से उनका मार दर्शन करने का कश्क्रें शम्मालिच स्री लकुल दूबेजी जी आज बस्ति की इस अधियाते घर्टी पर प्रपुत्र दूबेजी आज बस्ति की इस अधियाते घर्टी पर समाज किये संगोष्टी हो रही है मैं अपनी कोई बात रखो जिससे पहले आपके ही बेटे आपके ही भाई आपके मित्र जिनोंने दूबेजी की दुनिया में बहुत फोड़े से समय में चार्टी प्राप्स की है डॉक्तर विशुनादी जी जो बस्ति के रहने वाले हैं मैं से उत्वामतिश करता हूं कि वो आएं और यहाँ पर सर्वार के साथ अपने ब्रह्भन समार को भी अपने उद्वोधन से अपना एंगे बाइस आपना बाइस अपना दिस्मादी है आप सबका यहां पर स्वागत है और हमाई पापा का बस्ती की धर्टी पर स्वागत है हम यहीं के पैडाई है यहीं के रहने वाले हर रहिया के आप तब का आशिर्वाद चाहेंगे कि आप बहुजा समार पार्टी को अपना आशिर्वाद दें और पापा के घाज आप जितने मजबूत करेंगे उतना वो यहां का विकास और आप लोग की बातें आगे तक बढ़ा सकेंगे आप सिर्फ्याओं की बातें को ध्यान से सुनें आगे उसको बढ़ाएं और और दूर दूर तक इसका संदेश पहुचाएं यहीं आप से विंती है आपका बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत धन्यवाद रफसाब मानिये आजके इस समारों के रुके पिर मौले ने संपुर्ट देश में मैं तो मारवी कई को लोगों भी जाता हूँ संपुर्ट देश में सर्व समार के सास्था ब्रामर समार के मांग समार की जो लुडाई लड़ी है आप सब लोग इतने लोग यहां पर बैठी खड़े हैं आप लोग गवाम है कि संपुर्ट पार्ट के बीच पे जब हमारे समार के साथ इस तरह का अनाचार और दिवचार हो रहा था तो मानी सतीशत पुष्टा जी ने अगवाई गर के संपुर्ट दो हजार साथ में आप सब के आफिरवाद से आपकी सरकार बहुत समार्ट पार्टी की सरकार उसके ब्रादे का काड़ किया था आज हम सब के पीच में हैं आप सब लोग उठके विशारों को खुनने के लिए यहां पर संकल्टी को यहां पर आए हुए है मैं आपके और उसके इतीश में जाता देर बाधान ना बजते हुए सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं एक बात बुछना भी चाहता हूं आप सब लोगों से क्या संग 2017 से लेकर के खांपों से 2017 से लेकर के क्या दो हजार 21 में उथ्यम्ता रखी कि जंता को परेशान किया गया कि नहीं कि लेकर दो press recommend कि अ अगर डर के nog बारती लेता पार्टी को उपार नेगा को तयार है तो हमारा भी यह वह दिए कुछ लिए मां सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब करें और संक्राइब किसं 2022 में हम लोग और यह बैंकुमारी मारती जी को इस उत्रत्रेश का पार्टी विवार को फिवत्ती बता करके बादार कानुब करने काम करेंगे मैं वाधा में बना चाहता हूं मैं ततकार मानी उकेती मों दे को अभणित करता हूं कि आम माइक पर आहे हम सबको आशीरबाद में और यह संक्राइब बिलाए कि 2022 में हमदभाद इसना फार्टी को उस्तमों से भाटों के ठेक्चाब करेंग मन्च को रुपत्थे बावजन समाज पार्टी के सभी सभ्मानेश देता कम और हमारे लिए एक बाद इन है इसलिए बस्ती में हम पहले भी आएं लेकिन अपकी बाद हम बस्ती में जब आए हैं तो बस्ती के जितने लोग भी आँप बैठे हुए है वो हमारे मान ने हो चुके हमारी पुत्री की शाली अभी आपके सामें डॉक्टर विश्टिनार प्रिपाठी जी बोल रहे थे उनके साथ में हुई है और पंडिल प्रिप दी यहां पर मौझुद है हमारे पीश में मौझूद है ये डॉक्टर विश्टिनार जी के बाबा है और इनके चाचाह जी यहां पर मौझुद है ज्ञान नायक जी और ये पूरा परिवार यहांस थोपर हमारा हाँसला पाने के लिए यहां पर आप लोग nécessaire साथ आध Terror मंच पर वेड़े श्री नकुर्थ उवेजी, पूर्व कैपनेट मंत्री, श्री ओपी जपाथी जी, पूर्व M.L.C., एवं सेक्टर सयोजग, प्रभुन पर्ग, बस्ती वैदावाद, देवी पाथन मंधन, मानी श्री घंश्याम, चन्थ हरवार जी, पूर्व सांसर, लोग श्री तिनेश चंद्रावी, M.L.C., एवं नेता मिधान परिशन, एवं हूप के सिक्टर पवारी, श्री अरुन दुवेदी जी, श्री जैंत मिश्रा जी, श्री राज किशोर सिंग जी, पूर्व मंकरी, जो आपके बीच में हैं, जिनके इतने बड़ी संख्यालों के चहत आए हैं कि हम लोगों को साथ किलोमेटर का रास्ता था, जहां पर हम रुखे थे, और हम ने पूछा कि कितना समय लगेगा, तो उन्होंने कहा कि लगबग एक घंटा, तो हमने का आज तक तक तो कभी हम साथ किलोमेटर एक घंटे में नहीं पहुंचे हैं, कोई खास बात हो होगी, लेकिन जब उनके साथ में हम निकल करके आये, तो मालूम पढ़ गया कि एक घंटा नहीं हमको तो सवाग घंटा लगा यहां आने में, क्योंकि सैटों की चंचा में, इनके चहते और इनके लोग, लास्ते में स्वागत करने के लिए मौजूद से, श्री विश्क शोर सिंग जी, पूर मंत्री, दिंपल भहिया, श्री केके गौतम जी, मुखि सेक्टर प्रभारी, वस्ति मंदल, श्री करवाशंकर पांडे जी, श्री हरूम दुबे जी, कलपनात बाबु जी, सुभाश गौतम जी, कृपा शंकर गौतम जी, पंडित चुरूब करनांच द्रमा जी, अतर सिंग गौतम जी, जैंद गौतम जी, रदे शाम जैसवाल जी, संजय उपाधाए जी, लगकोश उपाधाई जी, देवें प्रताप सिंग जी, पूर्प जिरा पंचायट अद्यक, श्री बत्कू सिंग जी, पूर्प्रमुक, श्री रा यहां पर अपनी बार यहां करूं उसके पहले यहां पर आए हुए इतनी बड़ी संख्या में हम बहुंचल समाच पार्टी के समर्ण तक और हम लोगों का उत्साव बढ़ाने के लिए जोरों यहां मौजून हैं और मीडिया के साथ में सबसे पहले मैं आप लोगों से इस गो अपरी भी देना चाहता हूं और उसी से बात शुरू करता चाहिए और उसके बात अपनी चर्चा भी करूंगा मानी श्री राज्पिशोर सिंग्जी हमारे साथ में हमाए ठोटे भाई हैं यह यहां पर फड़े हैं और इनको मानी बहन मान दीजी द्वारा जो हमारी नेता ह हैं और हमारी पार्टी की राज्पिश्टी एद्वेक्श हैं चार बार उस्टर प्रदेश की मुख्र मंतरी रही सकी हैं और अब यह भी निश्चित हो चुका है कि अगले साल 2022 में वो पांचमी बार उस्टर प्रदेश की मुख्र मंतरी बनने से उनको कोई मुख्र नहीं क तर्फटा है उन्हों ने अपना अशिरबात दे करके और श्री राज पिशोर्ठ सिंग जी को हर्या विदान सबाद से स्वारी भूचिश्ट करने का ठांग जिया है और यह आप दिया है जिए श्री राज पिशोर्ठ सिंग जी बस्ती में इतने चहते हैं कि इनको एक विधान सभा में हम लोग नहीं बांदबा रहा हैं हम लोगों ने सोचा था कि हराया विधान सभा से चुनाव बढ़ेंगे और हराया विधान सभा को में देखने काम करेंगे और अपनी जीत हासिल करने काम करेंगे लेकिरिंगी शक्सियत को देखकर के और जिस तरह से यहां पर पूरे बस्ती जिले में यह चहते हैं सबके इसको देखकर के इनके कंदों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी दाथ दी गई है पार्टी के दुआरा कि यह बस्ती की पांच की पांचों सीटे ये अकेले इसमें साथ में नहीं हैं इनके चहेते पुत्र भी आपने देखा कि किस तरीके से पुरा उनकों लोग चाहते हैं और वो साथ में के लगे रहते हैं और सबसे जादा साई की तरह या कहें हनमान की तरह जो डिंपल भीया हैं वो भी लगे रहते हैं और उन्हों ने इस बास की पूरी जिन्मे दाए उथाने का हम लोगों से बादा किया भाईयों हम लोगों ने 23 जुलाई 23 जुलाई वो हम लोगों ने अपना ये कारकरम कि ठीक और इस सब्सक्रान कीप्जाए थी तुब भाई O हम लोगों का ये कारवा है और गोष्टी है करते हुए चैंप रहे पूरे उत्तर अफरदेश में उसको हम लोगो रोखने का काम करेंगे जब तक कि पूरे उborg उत्तर प्रदेश में 75 के 75 जिलों में नहीं घूम लेंगे तब तक हम लोग वापत जाने का शाम दों 74 जिले उत्तर प्रदेश के 74 जिले कल की तारीक में पूरे हो जाएंगे आज जो है 72 जिल्या कलो जिलें करने के बाद हमारे पूरे 74 जिले हो जाएंगे और फिर लगनों की सवाह होगी जो आकरी हमारी सवाह होगी और लगनों की सवाह जोगी उसमें हमारे उत्तरफृदेश के हर जिले से जो हमारे मुख्धention लोग थे जो हम लोगों के साथ एकार इस कारक्रम में लगे थे और बरावर अपने अपने जिले में उनोंने हम लोगों का होस्वा बढ़ने का काम किया तो वो मुख्य लोग भी पूरे उटर प्रदेश से उस सवह में आएंगे और लकनों के लोग तो आने का ही काम करेंगे लेकिन उससे बड़ी बात हमारे लिए ये है कि वो जो 75 वी सवामारी होगी, गोश्टी होगी उसमें बहन कुमारी माया वती जी हमारी मुख्य अक्षिती के हूँ में आने का काम करेगी और सबी लोगों को अपना वो आशिरवात देने का काम उस दिन लगने का काम करेगी भाईयों, जब हम आयोधिया गए तो आयोधिया जब गए तो वहाँ पर हमको भारती जद्धा पार्टी के लोगों ने रोकने की कोशिश की और रोकने की कोशिश किस तरह सी थी उन्होंने हमारे उपर फ्रस्टे जिन लगा दी बहुत तारे फ्रस्टे खड़े कर दी अपने मीडिया के साथियों के द्वारा मीडिया बंदूओं को कहा कि इन से कुछ हो कि इनका आयोधिया में क्या लेना देना ये आयोधिया क्यों आए है आयोगन्या में तो भार्ती जन्ता पार्टी का ठेकाना है भार्ती जन्ता पार्टी के पास ठेका है इनसे क्या है उत्वा से लेना देना और ये राम गला के दर्शन करने क्यों आए बहुत अजीब सा लगा मुझे सुन करते हैं और इसलिए अजीव से लगा, कि इनकी ये बात हमें समझ में नहीं आई, क्या शी भगवान का, भगवान राम का कोई ठेका ले सकता है, क्या उनके बारे में ठेकेदारी कोई कर सकता है, क्या उनके दर्शन कराने के लिए कोई ठेकेदारी कर सकता है, हम लोग तो भगवानों स और चाहे जो भी हो चाहे बोले शिर्कर्ची हो हम लोग उनकी स्कुती जो बच्पन से रटाई जाती है वो पहले पूजा करने का काम करते हैं और उसके बाद घर से बाहर निकलने का काम करते हैं हम लोगे तो संसकार पैदा होने से ही ढाम दिए जाते हैं कि आप घर से निकले हैं, जब तक इंकी सुपी नहीं करेए वह बात दूसरी, जब हम लोगों का उपनेन संसकार होता है जो की साथमा संसकार होता है ब्रामGuوں का तो उस समय होते होते फिर हम लोगों को गायत्री मन्त सिखाए राता है और गायत्री मन्त बोलने क्या अधिकार भी तबी दिया लाता है लेकिन राम दला के दर्शन करने से क्यों रोकेंगे हैं हमको हम तो उसके पहले भी गए लेकिन अबकी बार रोक रहे थे तो उसके पीछे कुछ कारण था पहले हम समझ नहीं पाई लेकिन जब हम वहाँ पर गए आयोध्या में और पूरे आयोध्या में हम घूमें और आयोध्या में घूमने के बाद हम सर्यू नदी में भी गए हमने वहाँ जला भिशे किया ग्रूप का वीशे किया और उसके बाद जब हमने अपनी बाद कहना शुरू की तो उस समय तक हमको पता लग गया था कि क्या कारण और कारण क्या था कारण ये था कि आप सब जानते हैं पूरा हंदूस्तान जानता पूरा भारत वर्ष पुरी दुनिया जानती है कि इन्हों में संतिरानुबे से लेकर के भाड़ की जन्धा पारटी के लोगों ने और जब तक सर्वोच निड़ने के निड़ने आया था उस दौरा जो की लगबद दो सार होने वाले उस दौरां में उन्हों ने राम बला के नाम पे रामगला के मंदर बनाने के नाम पे उन्होंने एक दो रुपया नहीं लाखों करों रुपया नहीं पूरे प्रदेश से ही नहीं पूरे देश से और विनेशों से भी एकठा कर लिया था कि हमको मंदिर बनाना है और उसके नाम पे रुप्या लिया जब सर्वोच न्याले का निर्ड़े आया आपको भी यार होगा आप लोगों ने भी इनका चेहरा देखा होगा भारती जंता फार्टी और इनके जो सयोगी रोग हैं जैसे ही निर्ड़े सर्वोच न्याले का आया जिसमें इनका कोई योगदान नहीं था योगदान को हम तब बांते इनकी सरकार उत्तर प्रदेश में भी थी और देंद में भी थी ये कानून बना करके और कोई एक अपना कानून जैसे पास कला लेते हैं शोल बूल मचा करके कर लेते हैं कोई कानून बनाया होता तो समझ नहीं आता लेकिन यहां तो सरवोच नहाले के जब निर्णे आया तो इनका छेहरा इतना उत्रा हुआ था सबसे ज़्यादा दुखी यही नजर आ रहे थे और इसलिए दुखी थे क्योंकि इनको यह लग रहा था कि अब तो हमारी राज़ी की खतम अब किस बात की राज़ी की करेंगे किस बात के हम लोगों को आपस में बिढ़ाने का काम करेंगे कैसे हम दना फसाद करवाने का काम करेंगे और कैसे हम धरम के नाम पर वोट मांगने का काम करेंगे अब तो ये सब बंद हो जाएगा और लोग हमारी अस्मियत पूछने लगेंगे हमारे चूटे वादों के वारे में पूछने लगेंगे इसलिए ये फरेशान थे और जब सर्वोच निया लेकर निया आ गया तो उसके बाद इनों ने किया लगबख एक साल बाद पिछले साल 5 अगस्त 2020 को इनोंने एक बढ़ा भारी कारग्रम किया है उग्ध्यामे और उस कारग्रम में इनोंने दिखाने का काम गया लगबख 223 कुरों के खर्च किये और ये दिखाने का काम किया कि देखे हम तो मंदिर बनाने जा रहे हम मंदिर की शुर्वात कर रहे हैं और इसलिए हम भूमी पूजन कर रहे हम न्यू का पूजन कर रहे हैं लेकिन जब हम वहां पर गए तो हमको तब पता लगा कि वहाँ तो ना कोई भूमी, जहां पूजन किया था, वो भूमी दिख रही है, ना कोई निव दिख रही है, वहाँ तो सिर्फ जमीन दिख रही है, निव तो इन्हों ने ये भी कहा था, कि एक साल में का जाने दिए अगले साल आप मंदर में आगर के पूजा करिएगा, हम मंदर के नाम पे इन्हों ने आपने देखा कि पिछले बच्छ से लेकर कि अवी तक इन्हों ने फिर से लोगों को जोड़ा लेकर के पूरे देश में भेज गया उत्कर देश में भी भेज गया और कहा कि जाओ घर गर और राम के नाम पर रुपिया मांगो और रुपया इसके माँगो को कि हमको मंदिर बनाना पुराना रुपया नहां गया अगर फिर से रुपय की जरूर प्रण गई उसका क्या हिसाब है वो हिसाब देने को कयार नहीं होते है और क्या है जिनों ने फिर से 10,000 को रुपय से ज़्यादा नाम के मंदिर के नाम के फिर से ले लिए फिर से इक ठाकर लिया और करा गया था भूमी पूजन के नाम के भोका देते हुए पांच इंटों का पूजन किया था फिर से पुरानी तस्वीर उठा के देख लीजे फिर से पुराने यूटूब में खोल करके देख लीजे पांच इंटों का पूजा की भी उन इंटों का इंट पूजा किया था और वो इंटे कहां नहीं ये भी किसी को नहीं पता सर्यू नदी में डास दी या फिर अपने पास इनोंने कही इलमानी में बंद कर ली तिजोड़ी में बंद कर ली किसी को नहीं मानूम लेकिन मंदर की तो शुरुवाद भी नहीं हमने तो सोचा था कि बेविर इंगर नहीं क्योंकि हजारो करो हजारो करो जब भी बजट पारिक होता है अयोद्या को ठीक करने के लिए अयोद्या को नगर को ठीक करने के लिए इसी में हम तो सोच रहे थे इतने हजारों करों रुपैर अयोद्या में लग गए हैं हम अयोद्या को घुमेंगे तो मिलेगा हमको तो वहां सोने की नगरी मिलेगी लेकिन वहां पर क्या था सिवाए ग गूप जो आपको सबसे खराब रखता हो वैसे तो आज पूरा उतर प्रदेश की ही स्छा है आधे छेट्री में भी और आस-पास ही और चहींभी चली जायी हम तो पूरा उत्तर प्रदेश अपनी गारी से ही घूम करके हर जिले जिले गएए हैं सबी जिले का बुरा हाल है कहां पर कौन सा मिकास किया है कहीं समझ में ही नहीं आता है हर जिले में करे हर जिले का बुरा हाल है लेकिन आयोध्या आयोध्या का तो जो सबसे बुरा जिला उत्रप्रदेश का होगा उससे जादा बुरा हाल आयोध्या का है आयोची में कोई भी काम इन्हों ने लीटिया जो भी वहाँ पर काम करना हमको दिखा कौन से काम दिखा जो कि बहन माय अथी जी की सरकार में जब दो हलाग साथ से बारा की सरकार थी तो जो काम किये गए चाहे वहाँ पर जो परिक्रमा होती है और परिक्रमा का जो सब्ट है उसको हम लोगोंने उसकी बहुत खरा हारत थी उसमें जो दस कदम नहीं चलपाते थे उसको बहन मायतीजी ने निर्देश देखंके और उसको ठीकी नहीं कराया उसको चोड़ा कराकर के बारा मीटर परने का काम दिया था सबक चोड़ा करने के पहले उन्होंने पूरे ऐयोग्डिया में सीवर लाइन नहीं दी पानी की लाइन नहीं दी उन्होंने पूरे ऐयोग्डिया में सीवर लाइन डर्वाई पानी की लाइन डर्वाई और उसके बाद सीवर की लाइन डर्वाने के बाद वहाँ पर सीवच ट्रीटमेंट फ्लांक बनाने का काम किया जिससे कि जो सारे सीवच का गंदा पानी है वो सर्यू नदी में गिरने के पहले उसका ट्रीटमेंट हो जाए और साफ हो जाए उसके बाद सर्यू नदी में करों रुपई लगा करके उन्होंने बनाने का काम किया था उसके लावा वहां पर कुछ भी नहीं के लावा जाते हैं अभी फिर दिपावनी आ रही है अभी कोई और कारक्रम होगा ये वहां पर पहुँआ जाएंगे मामी मुक्मंद्री जी जाएंगे और लोग लोल असकर के साथ में जाएंगे और वहां दीपक जलाने का काम करेंगे कहेंगे इन तीन करों दीपक जला दिये पिछले वर्ष हमने दो करों जलाएं थे अग्की तीन करों जला दिये और इससे कहेंगे कि बाबा ही हो गई अरे तीन करों दीपक तुमने जलाएं इन तीन करों में जो तीस करों रुपए खर्चा किये जाते हैं कारकरम में, अहुत भूरा पिला करके कारकरम में 100 करूं Indian रुपै करचा किया जाता है, उस कारकर सुह रुपै को अगर एउध है नगरी में लगा दो तो और इउध है नगरी इस उधर जाएगी और मि刃 पर लॉद राम की नगरी सुधरने कर चाम करेगी। ये दीपक भी जो जलाते है वो कुम्हारों का दीपक नहीं उनको पसंद आता है वो दीपक भी चाइना से मुलाया जाता है और चाइना से मुला करके उस दीपक को जलाने का काम करके और वावाही लेने का काम करते हैं भगवान श्री राम लक्ष्वाण सीता इनको भी जो वहाँ पर दिखाने का काम करते हैं ले करके आते हैं हेलिकाप्टर से उतारते हैं अब तो उनको भी विदेशों से लाने का काम कर रहे हैं यहां के लाम दक्ष्वांसीता इनको पसंद नहीं आते हैं बाहर के लोगों उपल आते हैं और उनको लाकर के अपनी वावाही करने का काम करते हैं तो यह वो लोग हैं जो धर्म के नाम पर आप से वोट लेने का काम करते हैं और धर्म के नाम पे सबसे बड़ा धर्म करने का काम करते हैं आप जाएए बानरसी पे हमने तो वहां सके जाने के दर्शन करने के बाद हम तो मत्रा गए ब्रिंदावन गए मत्रा ब्रिंदावन करने के दर्शन करने के बाद फिर हम बानरसी गए वहाँ पर भोलेशन करके हमें दर्शन किये उसके बाद हम चित्रकूट धाम गए और वहाँ पर भी दर्शन किये और उसके बाद हम पूरा धूंग करके आपके पीछ में आए लेकिन जब हम वानवनसी कहे तो वानवनसी में हमने सोचा कि वानवसी में तो कम सिक्वा बहुत काम हो गया होगा लेकिन इतना अफसोस हुआ वानवसी की हालत जो है इतनी खराब है इतनी बत्तर है कि आप दस पिट भी नहीं चल सकते इतनी शीचा लेदर महां मचीवी है और उसके अलावा आप वानवसी में जब मंदर में जाएंगे तो मंदर में आपको क्या दिखेगा मंदर में आप जाते हैं आस्था के साथ में हजारों वर्षों पुराने मंदर जहांवर की भोले शंकर स्वयम रहते हैं और जहां पर लोग कहते हैं कि वहां जाकर के बारोसी में इसलिए भोले शंकर करके दर्शन करके लोग वही पर आखरी वक्त में रुख जाते हैं जिससे उनको सीधे बेखुट रदाम मिलता है लेकिन उस स्थान को भी इनों में तोड़ फोड़ कर दिया वहां पर भी विद्वन्स फैला दिया उस मंदर में उसके इर्द गिर्द में जो प्राण प्रतिष्चित मूर्टियां की इनों में उनको हटाने कर काम किया प्राइब प्रदिषित मूर्टियों को छोना वर्जित है उनको वहाँ से हटाना वूर्जित आप खाली फूजा कर सकते हैं लेकिन वो हिला दो नहीं सकते इन्होंने तो मूर्टियों को पूरा-पूरा मूर्टियां हटा गर के और मंदिल भी तो ने कर काम करिया चाहे माँ पारवती की मूर्टी हो और चाहे मान्यकुना देवी जी की हो और चाहे वाँ पर गौेशी की मूर्टी हो धर्मान जी की मूर्टी हो ये सारी मूर्टियां जो आसपास में थी उनके उसी गेरे में उन सब को इनों ने हटा करके वहां के मंदलों को भी तोड़ दिया और इतना ही नहीं वहां पर विट वरिक्ष जो था बर्गाल का फिर जिसमे भ्रम्मा अभिष्टु महेश तीनों वास करते हैं इनों ने उस रिडिव्रिक्ष को भी बुर्डोजा लगा करके और उसको खाल करके ठेकने का काम किया एक कॉरेडर बनाने के नाम पर कितने मंदल तोड़ दिये दुकाने तोड़ दी, चार सौ दुकाने तोड़ दी लोगों को बेरोज़कार कर गया जो सेक्रों वर्ष्णों से पुष्टैनी काम महाँ पर करते थे आज वो सड़कों में भीक मांगने के मजबूर हो रहे हैं मंदर के मंदर को हो गिये कॉरिडोर के रास्ते में बनाते हैं वे तोड़ते चले गए और उसमें शिवलिंग जो थे जो सेक्रों की संख्या में निकले उनको मनवे के साथ में इन्होंने गंगा नदी में ढालने का काम किया और जो नहीं ठेक पाए उनको ले जाकर के बोले में बंद करके और गंगा ठाने में इन्होंने बंद करने का काम किया है इन्हों ने उसको कॉरिडोर को एक मंदर को अब आस्था का स्थांग बदल करके और आस्था की जगए अब उसको एक परेटेक्स खल बनाने की योजना बन रही है उसी तरीके से विंद वासनी जी में भी ये पहुंच गए हैं बुर्डोजर लेके मारा बिंद वासनी जी के दब दर्शन करने का है मिर्जापुर में तो वहाँ पर भी वही मंदर देखने को मिला वहाँ पर भी तोफोर चुरू कर दिये वहाँ भी आस पास के सब चीज़े तोड़ करके और वहाँ भी परेटक्स ठल बनाने का योजना बना रहा है उसका भी जो एक हजारो वर्शों से एक शर्धा के साथ में और वहाँ पूजर पार्टन होता है उसको ये खत्म करने की योजना बना रहा है ये चाहिए कि आईए समझ में नहीं आ रहा है आँ बरिंदावन जाएए बरिंदावन में देखे जाकर के बरिंदावन में आपको देखेगा जिस दरह से बारनसी में हम लोगों ने जब काम देखने गए तो वही देखने को मिले जो भाउजर्ण समाच पार्टी की सरकार में जो 80 खाट थे उनको हम लोगों ने ठीक करने का काम गिया था नए खाट बनुआने का काम गिया था वहां सबा सब्सक्रों रुपए खर्च करके सीवे स्ट्रीट्मेंट प्लांट लगाने का काम गिया था लाई ओवर बनाने का काम गिया था वही दिखेगा उसके लावा वहाँ पर कोई काम नहीं दिखेगा ब्रिंदाबन में जाएए तो ब्रिंदाबन में तो इन्हों ने जो काम बहुतन समाज पार्टी में बहें मायदी जी की सरकार में हुआ था उसको भी इन्हों ने विगाउने का काम किया उसको भी सवारने का काम नहीं किया आप बिंदावन जाके देखिए बहें इमायदीजी की सरकार में जो हम लोगों ने जब कार किया था साड़े पांसो क्रौर रुपए लडा करके वहां का समझ रिविकास करने का काम किया था बिंदावन में की आयोट है की तरह सीवर लाइन नहीं थी पानी की लाइन नहीं थी पूरे बिंदावन में हम लोगों ने सीवर की लाइन डाली और पानी की लाइन डाली वहां पर भी पंच कोसी जिस तरह से आयोट जाने होता है वहां पर तेरा कोसी वहाँ पर जो यात्रा होती है और उसमें परिक्रमा होती है वहाँ से ले करके और रोधर परवत तक उसको हम लोगों ने ठीक करने का काम गिया उसको चोड़ा करके सुधातने का काम गिया उसके साथ में फुटफात बनाई कच्ची सड़क बनाई जिससे जो लोग पैदल जाना चाहें कच्छे में जाना चाहें तो कच्छे में जाना चाहें तो फक्छे में जाना चाहें तो फक्छे में जाना चाहें तो फक्छे में जाना चाहें वहां पर एक बिद्वा आश्रम बनाने का काम गिया अस्पताल नहीं था रेल्वे नाइने पॉर्टी थी हम लोगों ने वहाँ पर एक फ्लाई वोर बनाया जिससे कि बिंदावन से मत्रा जाना हो या मत्रा से बिंदावन जाना हो तो दस मिनट से जादा नहीं लगना चाहिए हम लोगों ने वहाँ पर जो एक बस अक्ता था बस नहीं था बस बस अक परता ही नहीं था वहां पर लोगों को कई कई किलो मिटर से उतर के पैदा आना परता था एक बस अड़ा आने का काम किया और इतना ही नहीं वहां पर टैक्स करता था टोल टैक्स उसको खतम करके जो चाहे वो आ सकता है जा सकता है गोवन हनने वहां पर पचासो साल से लोगों की मांगती कि इसको मेला घोशिद किया जाए सरकारी मेला घोशिद किया जाए हम लोगों ने उसको सरकारी मेला घोशिद करने का काम किया हमारे और इनमें यही फर्क है हम लोग जो है भोट नहीं को जाते हैं धरम के नाम पे आस्था के नाम पे हम लोग ठाम करने का काम करते ह और ये लोग ठाली वोट के लिए नाम लेने का काम करते हैं नोट लेते हैं और वोट लेते हैं और उसके बाद उनको खुल जाते हैं आपने देखा इन बिढूर में कानपुर में जहां माह सीटा रही थी जाके महिश वालमी के आश्रम हो कभी भी ये लोग वहां नहीं गए और जाने का नाम भी नहीं नहीं लेकिन हम लोगों ने अपकी सरकार में विखूर का समग रिविकास किया चाहे महिष्ट वाल्मी की जी का आस्रम हो और चाहे सीता जी का मंदर हो सीता रसोई हो और चाहे वहां का समग रिविकास हो सीता का नाम नहीं लिया आप देखें इसको आप देखेंगा आगे चल करके इनको सुनियेगा कभी ये कभी राम के साथ में सीता का नाम नहीं लेते हैं हम लोग तो जब किसी से मिलते हैं अभिवादन करते हैं जो भी करते हैं लोग सीता राम कहें करके करते हैं और सीता राम क को ऩा हता दिया मादसल, इनकी क्या सोच है? और क्या कारा रही हुआ जम यह करते हैं ऐसा? यह कभी समझ में नी आया, सिर्फ इतना समझ में आता है, कि जब यह भगवान्जा राम का नाम भी लेते हैं तो यह इस तरह से भलगता कि युद्व में उटवराय हो, और इस तरह से गलकार के नाम लेने का काम करते हैं शर्द्धा से कभी इनको आप नाम लेते हुए ठीड़ेते कभी रही सुनेंगे कि श्द्धा पुर्वा के नाम उनकाने और इसलिए सीधा का नाम लेते हैं जैसे ही सीधा राम के पहले जोड़ेंगे तो अपने आप विनमर होना पड़ेगा अपने आप छुख करके सीता राम कहना पड़ेगा लेकिन ऐसा नहीं पसंद करते हैं ये तो हाँ उठा कर उन्दोश करते हुए जैसे युद्र की बात कर रहे हैं और उस तरीके से चैश्री राम की बात करते हैं ये इनकी क्या सोच है क्या इनके मन में चल रहा है ये समझना बहुत मुश्किल है ये कौन सा एक ऐसा शड़यत भी रचा जा जा रहा है जिसमें की धीरे धीरे आप देखें कि उत्तर प्रदेश में क्या हुआ जितने भी संस्क्रित के बिल्द्याले थे जितने भी संस्क्रित के महा मिल्द्याले थे धीरे धीरे उनको रुप्या देना बंद कर लिया और जो सरकारी पंद्रा सो महा मिल्द्याले थे पांक सो से जादा महा मिल्द्याले थे आज घट करके संस्क्रित के आधे गिंदी पे ले गए आदी गिंती पर रह गए सरकारी जो सरकारी नहीं थे जिनको खाली अनुदान देने का काम कर दिया वो बात गुसरी है कि जब हम लोगे की सरकार ली तो दो सो पैसक संस्क्रिट विद्धयारणों को बहें माय दीजी ने अनुदान देने का काम किया था जो की सरकारी नहीं दे लिए और जब विद्यार्ती नहीं होगा घृत नहीं पढ़ेंगे तो कौन ये वेदों का जोटे देगा और काम करेगा तो ये तो वो लोग है जो ही धीरे धीरे पता नहीं किस कार्गरम के सहरे शुछरियांतर के रूप से जिससे हम लोग कि जो मठ के लोग हैं जो इस कारकरम में आजकर लग गए हैं जिनों ने तैकर लिया कि मंदिरों में कपजा करना है धीरे धीरे उत्तर प्रदेश के जो बड़े मंदिर हैं उनका अधी घरण शुरू हो गया है मंदिरों में मठ से लोग फेच दिये गए हैं कि मंदिरों में ज समझ में नहीं आता इतना जरू मालूम है कि ये जन्यू धार मत करना नहीं जन्यू धारू नहीं करते हैं ये तिलक नहीं लगाते हैं ये चोटी रखना पसंद नहीं करते हैं और इनके अंदर ये वर्जित है और इसलिए जो सनातन धर्म है उसके अंदर ये तीनों चीज़े और अन्यवार होने की वज़े से ये हम लोग को जो सनातन धर्म है उसको धीरे धीरे ख़तं करने की योजना बना रहे हैं और इससे हम लोग को सतर करेने की जरूरत है इनकास की चेहरा समझने की जरूरत है ये वो लोग हैं जो जुटे वाले करके आपके पास फिर से आएंगे फिर से आपसे वोट बांगने का काम करेंगे ठीक उसी प्रकार से जैसे पहले आए थे और कहाता 15 लाथ रुपए हरे के खाते में चले जाएंगे हम तो वोट दे दो अपना खाता खोल के देख लेना पंद्रालाद रुपाए रिदेशों से ला करके दे देंगे आज तक इतने वर्ष हो गए एक निया पैसा भी किसी के खाते में आया हो तो कोई बताएगा जब आया ही नहीं तो क्या बताएगा इसी प्रकार से इनों ने कहा नौ जमानों से कहा कि आये बेरोगार है आप परिशान हो रहे हम आपको वादा करते हैं कि हम आपको दो करोड़ों नौकरी हर साथ देंगे आप लोग पी-एच्टी की डिगरी लेके घूम रहे हैं बड़ी बड़ी इंजिनरिक डिगरी और ये डिगरी वो डिगरी लिए हैं परिशान मत होईए हमारे साथ खड़ हो जाएए और हम आपको वादा करते हैं कि हर बस दो करोड़ों नौकरी देने का काम करें क्या क्या इनों ने दो करोड़ों नौकरी दी इनों ने इनों ने तो नौकरियां लेने का काम क्या इन्हों ने एक भी नोब्री दी हो तो आगर के बताने का काम करें इन्हों ने तो जितनी सरकारी नोब्रियां थी उस पर इन्हों ने रोख लगा दीए कि अगे भरी नहींगी और जितने भी सरकारी उक्रम थे जहां पर नौकरियां लोगों को मिलती थी पूरे देश की धरोड थी जो आपकी धरोड है जो पिछले सतर वर्षों में आपने बनाने का काम भी अपने टैक्स देदे करके चाहे वो जितने भी साफ़जिने को उक्रम हो चाहे अमडी जीजी हो, ओओओर इंडिया हो, गैस अथारिटी हो, रेलवे हो, तो रेलवे को भी प्राइबिट कर दिया हमाइदान बनाने वाली कंपनी हैचेर हो, चाहे एयर इंडिया हो, चाहे लाइफ इंच्रूरंस कॉर्परेशन हो और आपको जितने सरकारी बैंक हैं उनको भी नीची हाथों में देशने का काम कर रहे हैं और एक एक करके हाथों में देश करके ये अपने उन्ही उन्तियों पत्यों के चुननदा उन्तियों पत्यों को देने का काम कर रहे हैं जिन से यह हजुदारों करों रुपया अपने चुनाओं थ्रूम करनें और इस फिजे से लोगों की नौकनियां मिलना दू दू रहा लगभद दूखनों जो पहले चल रही ती वो भी खत्म रही झांट निका। किस तरीके से बेरोजगारियाद चर्म सीमा पर है सब ने देखने का काम किया किस देख रहे हैं सबी लोग देख रहे हैं किस तरीके से आप देखें उत्तर प्रदेश में लोगान मजबूर हो यापने हैं दूसरे प्रदेशों में फलाइन करने के लिए छोटी छोटी नोक्रियां करने के लिए और वहाँ पर अपने रोटी रोजी चलाने के लिए और वहाँ पर उनके साथ में कैसा दुरू बेवार होता है ये भी सबने देखा है और जब करोना के दोरान किस तरी से चीछा ले दो हुई कैसे उनको वहां से भाग के आना पड़ा और कितनी उनकी दूदशा हुई ये सबने लेका और इन नौजमान लोगों ने जब उनसे पूचने का काम किया पूचा उन्होंने गेरने का काम किया कि आपने हमसे लोगों वाला किया था कहा नहीं हमारी दोगों लोगों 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 बेच सकते हैं बेचने का काम काना है तो पगोणा बेचना चाठ का थेला लगाना और ये सारी चीजे इसको बहुजर्ण समाज पार्टी कोई बुरा नहीं मानती है तो बहुजर्ण समाज पार्टी तो गरीबों की पार्टी है गरीबों के लिए ही लोगती है 24 गंडे उन्हें के बारे में सोचती है लेकिन आपको धोका नहीं देना चाहिए पढ़े लिखे लोगों को धोका दे करके आपको ये नहीं कहना चाहिए था कि आप हमारे साथ में आओ आपको देने का काम करो तो हम आपको नौकरी देने का काम करेंगे इन्होंने वही किया, इन्होंने महिलाओं से क्या का, महिलाओं से का, कि आप हमारे साथ में आओ, हम आपको मुफ्ट गैस सिरिंडर देते रहेंगे, और उसके पास क्या हुआ, एक बार दे दिया, दो बार दे दिया, मुफ्ट नहीं दिया, सब्सिटी करके दिया, और धीरे दीरे उसी कादाव बढ़ा दे गए परसों फिर 25 रुपए पड़े इस वर्ष 2020 में अभी आठ मेने हुए है और लगबग 200 रुपए पढ़ गए और 900 रुपए पहुंचने का काम हो रहा है उस गैस सिरिंडर का जो आज दीरे 200 रुपए से और इनों ने 900 रुपए पहुंचा तरह रहें आज उत्वर प्रदेश में आप देखिए इननीके आखड़े उठाकरे कि देखिए सरकारी हांगड़े अंक्रे हर दो भूंटे में एक महिला के साथ में उप्रड़न हो रहा है उसके साथ में बलाताब ह रहा है आज ये सुरक्षा देने बहूंचिन जी की सरकार याद करिए जब बहन मायादीजी की सरकार थी तो तब देखे महिला किसी महिला या नलकी को भी अगर घर से बहार निकलने की ज़रूरत प्रफ़ी थी वो सोचती विचारती नहीं थी आदी रात में निकल जाती थी क्योंकि उसको ये डर नहीं था क्यों कोई उसकी तरफ गु लेने काम किया था आपके पड़ोस के ही मेंबर उपारनेंट थे तो शूपड़ियों के उपर उपर ब॔ल्डोजर चला दिया था ये स्दोस्के हो रागां इससे बहन मायधी जी ने उनको घर भे घुलाया ता रहने और अपने निवास पे बुला करके मैं भी उसे मौझूद था मेरे सामने उन्होंने उन्मेंबर अफ़ालिमेंट को हद्कड़ी लगा करके और वहीं से जेल भेजने का काम किया था और पूरे पांग साल तक जेल ले रखने का काम किया वो किसी के साथ में भेद बाव ने करती थी वो यह नहीं देख ने देखी यह हमारी पार्टी का है और यह दूसरी पार्टी का है वो चाहे अपनी पार्टी को हो चाहे दूसरी पार्टी का हो अगर वो अपरादी है तो उनकी निगाह में वो अपरादी है उसकी जगह एक ही जगह होती ती जेटी सलाकों के पीछे और इसके इलावा नहीं लेकिन आज किस तरह के से उत्तर अध्र देश में पूरे इं तरफ चारो तरफ एक नहीं दो नहीं हर तर रोज हत्याए हो रहे हैं रोजाना हम्तियाओं का सिल्सला लग गया है और इन्हों ने खाली जूट का वादा सुरक्षा के नाम पे नहीं इन्हों ने किसानों से भी जूट बोला किसानों से कहा कि आप हमारे साथ में आजाएए हम आपके आमधनी दो गुना करते हैं और क्या किया इन्हों ने दो गुना तो नहीं की उनके आमधनी शून पहुचाने कर काम किया और शून ही ने पहुचाया इनके उस ज्योग पतों की निगाथ उस जंग की जमीनों पर भी लग रही है उनको लगा कि हमको पहमें पूरा देश को खरीद गया अब सब चीज़ हमारे हाँ पे आ गई है लेकिन उन्हों ने इसे कहा कि हमें अब दी जमीन नहीं मिली है हमें जमीन चाहिए और फिर इसी लिए इन्हों ने देखिए जो तीन काले कानून बनाए है किसानों के लिए जिसके लिए किसान पिछले देखिए और से अंगोलत है हम लोगी उनके साथ अंगोलत में शामिल है पार्लिमेंट के अंदर से पार्लिमेंट के बाहर तक और जिसकी वज़े से पांसो से ज़्यादा किसानों की जान चली गई है इनको कोई असल नहीं क्योंकि इन्हों ने उने जोग पतियों से भारी रकम देनी है अपनी पार्टी के लिए और इसी लिए उस कानून को वापस नहीं कर सकते उस कानून के तहर पे किसान को मजबूरन पट्टा देना पड़ेगा और किसको पट्टा देंगे उन जोग पतियों को पट्टा देना पढ़ेगा, और पट्टा देने के बाद, एक साल पसल का पैसा मिलेगा, दो साल पसल का में पैसा मिलेगा, पीसरे साल क्या कहीँए, कहेगे कि बाढ़ा आक पर अनाज ठीक नहीं आया, क्योंकि फिराई ठीक से नहीं गी, इसका वीच अच्छा ने जा और उसके παद पैसा दे आप ठत्या करने के लिए मजबूर हो जाएगा लेकिर उसकी जमीन वापस नहीं आई हो इसलिए आपने देखा कि आज भी वो आंदोलन ना थे और इनके उपर कोई असर नहीं होता दो दिन पहले कि आपने एक बार पढ़े होंगे जिनों ने टेलिवीजन में न्यूज देख क्सान उसने भी टेह करने कर लिया है कि हम ठतने वाले हैं पीछे अखने वाले नहीं हैं हम डड़ करके रहेंगे क्योंवें हमारे जीवन और मर्म का सवार इन को परक नहीं सक बहुता आप बहुत मायती जी की सरकार देखिये और इनकी सरकार देख्ये원ं समाजवादी Пाटी की सरकार 2003 से और 2007 के पीच की याद करिए और 2012 से 2017 की याद करिए जैसे ही समाजवादी पार्टी की सरकार जड़ा पाती है तो उसके आते ही पूरे उत्तर प्रदेश में गुन्डा राज माप्या राज जकैसी पिरौपी लूट पाट बलाकार दंगा पसाथ हर चीश तरू हो जा पार्टी और यही सारे कार भार्टी जन्दा पार्टी भी कर रही है इसलिए हम लोग कहते हैं कि भार्टी जन्दा पार्टी और समाजवादी पार्टी ये एक ही सिक्टे के दो पहर जोगी है इनमें कोई परक नहीं है किस तरीके से आज उत्तर प्रदेश में पूरे उत्त प्रदेश में हथ्याएं हो रही है किस तरह से धरिकतों के उपर रत्याचार हो रहा और एक को नहीं स्वागतों समाज के लोग और धरिखन समाज के लोगों को यह थे टूर्पुलि अन्पमеше दिख करने काक्तार करी वी है जिसमें ये कारकरमिन के हुए हुए हैं और इन् dela को आMK unfolding का कम किया था कि हम रफ्तिर कि अ किया था समाजवादी पार्टी की एक परच्शाई की तरह चल रहे हैं जो जो उनों ने किया वही-वही ये करने का काम करते हैं दनितों के साथ कितना उपीड़न हो रहा है आप ने देखा जोपड़ियां उपढ़ दिया कि घर के ओपर बुर्डोजर चला दियाता है ये से आपने एक विक्टी को तो मारा कि उसने लोगों को मार दिया था लेकिन कानपूर के विक्रू कानड में उस खुशी दूबे का क्या दोस्त था वो तो साड़े सोला साल की लगी नाबालिक थी नावाली लड़की साड़े-सूलासागी उसका एक दिन पहले विवा होता है तीस तारिक को शादी करके आती है पहरी तारिक को तो उसकी मेंधी दिनी सूपी थी और दूसरी को ये किस्सा हो जाता है आप उसको उठा ले जाते हैं और उसके बाद पहले तो जेल में बंद कर देते हैं सबसे बड़ा घर्टकार तो ये करते हैं कि आपको मालूम होते हुए कि नाबाले गया आप ते उसको बैसक जेल में बंद कर दिया लोगों के साथ में और तीन मैने बाद जब जुमिनाई पोर्ट ने कहा कि ये तो साड़ी सुलाई साल की रग日 तो आप में उसको घुमार भूम में बेज गया सेथा आलइस क्या हुआँ, बंद कर दिया और उसके बाद उसके पती को गोलीयों से मार गिया उसके जिदिने भी घर वादा जो महिनाई दो वो और उठा के ले गया घर से उनके भी पत्यों को मार दिया लेकिन उसको बेल ना होने पाए खुशी दुबे को इसलिए आपने पूरी ताकत दरा दी और उसके रिचाए जाल साजी करनी पड़ी वो भी करने का काम किया बाहर ना निकलने पाए उसकी बेल ना होने पाए इसलिए मुक्षिया का जिर्देश जाता है वहाँ पर बारवंगी में और अथिकारियों को कि ये देख लो सुनिश्चित कर लो कि इसकी बेल नहीं होनी चाहिए बेल तो होई जानी थी नामालिक थी उसके हाँ में कोई हट्क्यार नहीं था किसी ने उसको कोई जुर्म करते हुए देखा नहीं घर के अंदर अगर थी तो क्या हो कातिल हो गई और लेकिन उसके उपर इतनी दफाएं लगा दिये गई थी जिससे कि वो चीवन भग जेल के अंदर सुखी रही वहाँ पर सर्टिफिकेट परजी सर्टिफिकेट बनाया गया बेल को विरोब करने के लिए और इस सर्टिफिकेट में वहाँ की अधिक्चिका से लिखाया गया उसने लिखा कि खुशी दुबे जो पहले खुशी किवारी थी खुशी दुबे के साथ नम से थरफर खानटेगा और यह कहे करके सचीफेर्ट लगा के दानत पे उसकी बेट खारिच करा थी महिला जो घर में काम कर रही थी उसको तो ब्ठा करके ले गे पत्यों को तो मानी दी आप लेगे एक महिला जो काम करने वाली थी उसके तीन साल के लड़के को भी ले गए और 6 साल की लड़की को भी जेल के अंदर ले गए और कहते हैं कि इनके उपर मुगत्मा लचब देना मनना तो बरी हो जाएगे सब के सब बहार आ जाएगे इनको उसी में सबने दो और इनके बच्चों को वही पर बैस हो जाने दो तभी तो इनको सबक मिलेगा एक नहीं पचास पचास से जादा अबराम्र समाज के लोगों को इन्हों ने उस मामले को घेरा बना करके और कानपुर के इंडिकेट जितने मजबून किसम के थे उनको इन्हों ने जेल के पीछे बंद करने का काम किया और वो कहीं वहाँ पर थे भी नहीं मवजूद भी नहीं के हर्याना से उठा राए साड़े सत्रा साल के लड़के को और लाकर के इतावा के पास उसकी गाड़ी भी फलटती है और उसको भी गोर्यों सरुआ दिया जाता आदा दर्द से आदा लोगों को मार जिया आगते कितने लोगों को लखनों से उठा ले गए माँ बाद के देखभार करने के लिए आया था वहां पर राकेश पांड़े नाम का रिक्ती करोना में उसको घर जे उठा ले गए और ले जाकर के कंट्यूनमेंट में लखनों के उसको इंकाउंटर करके मारने का काम किया विने किवारी अपनी गाड़ी से घर अपने काउंटर के लफ्तर से लखनों में घर जा रहा था गाड़ी रोकी नाम पूछा जैसे ही बताया मिनन गवारी गौली मार भी उमर गया तो इस तरह का आतंग इस तरह की दहशत पूरे उत्र क्रदेश में फैलाने का काम किया है आप लोगों ने हातरस का भी कांड देखा बल्या का भी देखा किस तरह से महिलाओं के साथ ने बहुत करने किया जो लड़की थी उस लड़की के साथ पहले रेप होता है उसका बलाकार होता है और जब उसकी मृत्व हो जाती है तब उसके बाद क्या होता है उसकी मृत्य हो जाने के बाद उसका मृत्य शरीर भी घरवानों को ले दिया मांती रहीं चीखती रहीं उनकी माँ बाप बेहन सब लोग कि हमको शरीर दिखा देने दो लेकिन नहीं मुख्या का अदेश था कि इसका शरीर इनको नहीं मिलना चाहिए डिस्टिक्ट मैजिस्ट्रेव को खुद खड़ा कर दिया उठा करके और खड़े हो करके वहीं पर खड़ा रहा और खड़े हो उन्होंने निर्देश दिया अपने जामें देखना कि इसका अंतिन संसकार वो लोग करने ना पाया और फिर क्या हुआ सबने देखा कितना शर्म की बात हुई कि उस लड़की के साथ में उसके मावाब चीखते रहे हैं कि शकल दो दिखा दो शकल के नहीं देखने थी और उसको ले जाकर के उहां पर खेतों में मिट्टी का तेड़ डाल करके और रात के ठाई बजे इनों ने जलाने का घृड़क काम गया जिससे हम लों का सर पूरे उत्तर प्रदेश भी नहीं पूरे देश में नहीं पूरे विश्व में भी छुखने का काम हुआ पूरी दुनिया में इसको दिखाया गया तेलिवीशन में भी दिखाया गया बहां की विदेशों की मैगजी में भी छपा और कहां किया एक ऐसा प्रदेश है इस देश में जो उत्तर प्रदेश कहलाता है और वहां पर ऐसा प्रदेश है जहां एक लड़की के साथ में इस तरह का विवार हो सकता है वो एक ऐसा पदेश बहर भाए भी का शासनकान याद करिये किस तरी के सो उनों ने सर्व समाज की सरकार बनाई सर्वजन हिजाए सर्वजन सुखाए का जो उनका नारा था उसको ले करके आगे चलने का काम दिया उनोंने किसी को भी पीछे छोड़ने का काम दिया कोई ऐसा समाज का नाम नहीं आपने सकते जिसको जब पूल बहुमत की सरकार बनी है तो बहन मायती जी ने उनको उचित स्थान देने का काम ना किया हो चाहे वो मंद्री का हो चाहे वो नेता हो चाहे वो संद्री हो और चाहे कोई भी हो उन्होंने सर्व समाज को अपनी नीट के तहर करने का काम दिए ब्रामरो समाज उनके साथ में जुट हुआ था एक साथ एक जुट हो करके जैसे इस बाद पूरे उत्तर प्रदेश में ब्रामरो समाज लिकटा हो रहा है एक साथ हो गया है और हर जिले में जहां ही हम जा रहा है एक साथ एक जुट हो के और वो हमारे साथ में और बहन माजी जी के साथ में खड़ा उन समय भी हम पूरे उत्तर प्रदेश में गहे थे और पूरे समाज के लोग हमाज साथ में खड़ हुए थे बहन माईजी जी के साथ में खड़न वे थे थे पांच लाग से जादा प्रावनों समाज के लोगों ने नौजुन तो हजाद पांच को बहन माईजी जी का स्वागत करने का काम गया था डॉक्टर भीम राओं वेट करके मैदान में थे हमारी आखरी सवाद दी और उस पे ग् नाती नहीं खड़ेश है ब्रह्मा विश्रू में और उसके बात उन्होंने तूपी ब्रामों समाज दे भाईचारा बनाया एक साथ हुए एक जुट हुए अपनी ताकत दिखाने कर काम किया सोला प्रदिशन प्रामों समाज ये लोग उत्तर प्रदेश में एक दो नहीं है तीन करोज उपर प्रामों समाज ये लोग उत्तर प्रदेश में रहते हैं लेकिन उनकी क्या दशार उस समय हो गई थी, समाजबादी पार्टी की सरकार थी ठीक उसी प्रकार से जैसे आज कल है, लेकिन उस समय गानों समाज लिगठा हुआ, बहन मायदीजी के साथ में भाई चारा बनाके, और भाई चारा किसके साथ में बनाया उन्होंने सबसे पहले जलिट समाज के जो हमारे भाई वेंड जो 23 प्रतीशत हैं उनके साथ जिनके साथ में अंग समाज के लोग पहले से ही जुड़े हुए हैं और चाहे वो वैकवर्ड समाज के लोग हो अपरकास के अंग समाज के लोग हो और चाहे वो मुस्लिम समाज के लोगों, वो सब लोग फैल संक्क समाज के लोगों, वो पहले इसे जिनके साथ में जुड़े थे, उनके साथ में भाईचारा बनाएं। और उसके बाद पूरो बहुमत सरकार बना करके दिखाने का काम किया। इसमें ब्रामर समाज के लोगों ने बर्च रोते योग्दान करने का काम दिए लेकिन मायदीजी ने भी जहां सर्व समाज को देने का काम गया उनों ने ब्रामर समाज को पीछे नहीं ठोगा बात एक दर्द emails समाज केrency बनाने का क्या कि जिसमें की डॉक्टर ओपीं तिवाओी भी आप्पे सामें है और इसी प्रेकार से उन्होंने बिदान परिश्ष्थ के także को भी आधोना दर्ज़दे जिए ब्रहां बनाने की बनाने का क्या. किया वहां परूप नेता प्रामरों समाज का बनाया उन्होंने हमको राज समाँ में पिछले 17 वर्षों से अपना पार्टी का नेता बना के रखा हुआ है और नोग समाँ में भी इस समय रामरों समाज के रितेश पॉंडे को उन्होंने पार्टी का नेता बना के रखा हुआ ह पांच हजार से ज़ादा सरकारी वकील महादी मक्ता से लेकर के नीचे तक उन्होंने ब्रामर्ण समाज के लोगों को सरकारी वकील बनाने का का म कर था। लावाद उच्छनेले लखनों और जितने भी जिला की अदालती थी उसके सरकारी वकील बना करके उनका मान दे बहाते हुए और महन भाएं की दिने देने का काम किया उन्होंने उत्तर प्रदेश का उन्होंने ब्रामो समाज का जो खोया वामान सम्मान था और स्वाबिमान थ उसको उन्होंने लोटाने का जो बादा किया था कि आप ठाई चारा बना रहे हो हमाने साथ में आ रहे हो तो यह मेरी जिम्मधारी है उसको उन्होंने पूरी तरह से निभाने का काम किया और जितना सोचा भी नहीं था उससे जाला बहाने का काम किया उन्होंने उत्तर प्र जो की डॉक्टर मेक्टर के नाम से हैं उनका समग रिकास करने का काम उत्तर प्रदेश में किया उन्होंने 29,000 से जादा प्राइमरी स्कूल ने बनाने का काम किया 5000 जूनियर हाइ स्कूल 5000 हाइ स्कूल बनाने का काम किया ने उनोंने तेईस तेईस जिले बनाने का क्काम किया उत्तर प्रदेश में और जब नया जिला बनता है तो उसका समग रिकास होता है वो बहन मायती जी ने करने का क्काम किया और उनका जिससे कि आगे उनकी तरक्षी हो सके उस थानों की उनोंने उनको ने जिलों में बनाने क कR coherence से अला में medical college बनाए और उन्होंतम राश्टरी स्थरकी युनवरिष्टी भी बनाने का रा उसमें तो एक युनवर्ष्टी बनाने कात्रा किया और उसमें लखनों में ऐसी वनाई जो आपकेली युनवर्ष्टी है, और ओक्टर शकुंता मिश्या के नाम से जहां विकलांड जनों के लिए उनों ने युनिवर्स्टी बनाने का चाम किया जहां की लड़की ने अभी चार दिन पहले पढ़ी लड़की ने जो बिलकुल नहीं देख सकती है तोटली ब्लाइंड है दूरी तरह से बश्टबादी ते उसने अ जो हमारे लिए बर्दान की तरह से हमारे लिए बनी और हमको इसका फाइदा मिलने का का चाम किया इसका श्रेख जिसको जाता है बहन माय पीजी को जाता है जिनों ने 175 लेकर उने इस उनिवर्स्टी को बनाने का का चाम किया बहन माय पीजी ने जहां उत्तर प्रदेश में भागी सांविकास किया बिज्वी की विवस्था को चिह सुभान में का काम बहन माई Angie ने किया ते छैछ बगवाट बिज्वी का उत वाधा उत प्रदेश में होता था उसको बढ़ा करने उन्होंने 13000 मेवाट महँचाने का काम गिया ने कारिखाने लगा ऐसे बनाने के एक्स्प्रेस में बनाया मेट्रो बनाया नौइडा को उनुने विदेशों से भी जाला अच्छा शेयर बनाया लखनओ आप जाते हैं आप देखते हैं कि इस तरह की तरक्शी उनुने करके दिखाने का काम गया वो सब दहें भाया अभीजी के दोड़ा है इनकी सरकार में या समाजबादी पार्टी की सरकार में एक भी आपको चीज देंगे लेगी कि कौन सी चीज की तरफ ये निगाह उठा करके दिखाएंगे उगली उठा करके दिखाएंगे कि ये काम हमने भी किया है अपना भी क्याफन दिखाते है जो आप जो अक्वार उठाईए पहले पन्ने से लेगे आगरी पन्ने तक एक छूटा भी क्याफन होता है छूट से वरा में क्याफन होता है तरह तरह के जूटे बातें उसमें लिखी होती है और उसमें 300 कड़ो उपए उडा दिये जाते है अगर यहीं 300 कड़ो उपए ये पढ़ाई में लगा दे बच्चों के लिए स्कूल में लगा दे और चोट टीचर इंको पढ़ाते हैं जिनको ये तंखा नहीं देते हैं तो शायद इस प्रदेश का एक विकास होने का काम हो। आपको मालूम है कि 20 लाग से जादा वित्त वहीं चिपचक है। और उनके और जो इंप्लॉई हैं पूरे उत्त प्रदेश में उनको पहले समाजवागी पार्टी ने धोका दिया। उनसे कहा कि आप हमारे साथ पे आईए और वो सबके सब उनके साथ में लगते हैं और उनको उन्होंने जिना भी नहीं पकड़ाया कहा दा कि हम आपको सम्मान जनक मान दे देंगे। आपकी समस्यावं को दूर करने का काम करेंगे। हर चिले में सेक्रों की संग्या में बित्विहीन मित्याले हैं और सेक्रों की संग्या में टीचर रहे हैं और इंप्वाई हैं जो की मारे मारे फिर रहे हैं इन्होंने पार्टी जंका पार्टी में भी यही कहा आपको उन्होंने दोका दिया है आप हमारे साथ में आ जाएए ये सब सोच करके अन्र ने इनके वादों की तरह इनको सही मनते हुए इनके पीछे लगए और इनको जिताने का काम गिया और उसके बाद क्या हुआ पांख साल होने को आ रहे हैं ये जब अंगोलों नोने किया है फिछले साल तो उनको क्या मिला? लाटी, दंडे और पानी की बॉल्चारे महिना उनको मिनी छोड़ा इनोंने और एक महिना ने जब न सर मुड़ाते हुए विधान समा के सामने अपना सर मुड़ाया तो उसने कहा मीडिया से कि ये सर मुड़ा रहे हम इनको सांगेतिक रूप से इनका हम इस सरकार का क्रिया करने का काम कर रहे हैं, इनकी अंजोश्पी करने का काम कर रहे हैं इन्होंने उसके जवाब में क्या कहा? मुख मंतरी जी कितने नाराज हो गए? उसके बाद बोले कहते हैं कि ये जो टीचर लोग हैं जो अपने आपको गुरू कहते हैं ये लोग तो हैं ये वो लोग हैं जिनों ने पिछले जलम में बड़े पुकरम कियें ये पुकरमी लोग हैं और इसलिए इनों ने पाफ दिये थे पिछले जलम में और इसी लिए ये अध्यापक बने हैं और इसी लिए इनकी ये दशा हो रही है इनकी तो भी और जो दशा होगी इनको भी आगे देखना पड़ेगा इस तरह की सोच रखते हैं लोग और उसी की जगे महन माहन भी थी के पास जब हम इन लोगो ले करके गए चांगिया वो तो खुल भी अध्यापिका रह चुंई हैं आध्यापिका भी रहुच्पी है तो उनों ने उसी समय कहा कि हमें इसका का कर्द मालू है हमें मालू हुए क्या करी अको हो रही है और इतना अबसंश है कि इस दय guaranteed तके खाने पड़ रहे हैं अब की बार हमारी सरकार आने दो और हम तीम मैंने के अंदर इनका ये सारी समस्यां को दूर करने की जुम्हदारी हमारी है और सब जानते हैं कि बहें नुमायली जे बिखाती हैं इसको प्रेस में भी देने कर काम किया प्रेस नोट भी जानी किया इसलिए आपसे हमारा नुरूद है कि इनका सरी चेहरा का चानिये इनका मुझा उठाम बदे किये या भी फिर से आपने बीच में आएंगे आगर के फिर लुहाने वादे करेंगे चुटे वादे करेंगे धराम के नाम पे देश के नाम पे तरह तरह की बाते हैं आपसे पैसा भी ले जाएंगे आपसे लोट भी आटने का काम करेंगे वोट भी मांगेंगे और उसके बाद आपको ठोकने का भी कम करेंगे क्योंकि वो तो कहते हैं कि हमारी नीथी है रोको और ठोको तो इस द academia से याप से पैसा ले कर करके वोट ले करके और आपको ठोकने का कम करेंगे इनका असली चहरा आप खाली आप खुत्मत मेचानिए आप ये जिम्मेदारी निभाईए खाली हमारी जिम्मेदारी ये नहीं है कि हम आप से बात करें और आप से कहे करके आप अपनी हमारी बात सुनें और आप चल दें इन बातों को आप ने जो सुना है इन बातों को ध्यान में रखिए और ध्यान में रखकर के इन बातों को यहीं पर छोड़के मन चले जाएएगा इसको अपने साथ में ले जाएए अपने लोगों से बीच में बात करिए अपने रिष्टेदारों नातेदारों और अपने गाउं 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 जाकर करके अपने परिजनों के बीच में और जो हौन लोगी हैं उनके घर घर जाकर करके इन बातों को पहुंचाते हुए इनक ये छूटा मुनोटा खाड़ करके भीटने का काम करेंगे और इस बात का संकल्ब दीजे जो संकल्ब हम आपके साथ में लेने का काम करेंगे हमारे साथ में आप भी संकल्ब दीजे उन वह वह से की संकल्ब कराईएगा कि अगर उतना प्रदेश में अपनी जान माने को बचाना चाहते है अपना खुशाद जीवन बताना चाहते है अपने बच्चों के खुशादी चाहते है और आगे अपना भविश्व सुदाना चाहते है इस प्रदेश को आगे बढ़ाना चाहते है तो फिर ये संकत ले कि आने वाले अगले वर्ष में जो चुना हो रहा है सन 2022 में हम लोग भाती का निशान दे करके और उसमें अपनी मोहब लगाने का काम करेंगे जिस तरह के से दलित समाज के लोग आपने देखा होगा कि उनको जितने भी ये सुहाने और जितने भी धंकाने और जितनी भी करेंगी कोशिशे करने ये लोग कभी तस जमस नहीं होते हैं ये बहन मायपी जी के तीछे एक चक्तान की तरह पड़े रहते हैं और सिर्फ बहन माय भीजी को ध्यान में रखते हुए हादी के निशान पर मोहल लगाते हैं ये भी रहे देखते हैं कि कौन चुनाओ के मैदान में है और कौन नहीं है और उसके बात उसको जिलाने का काम करते हैं इसी बात का आप भी संकम लीजे और संकम लेकर के लुवों को जलाने का काम करिए और ये पैह कर लीजे कि अगली बार आने बारे वर्ष में हम लोग भूजल समाज पार्टी ये पूर पहुमत की सरकार बना करके बहन मायोजी जी को पांसमीं बार उस्तर्पधिश का मुख्मंद्री बनाने का काम करेंगे और उसके पहले रुखने का काम नहीं करेंगे अगर आप हमारे साथ में हमसे सहमत हैं हमारी बातों से सहमत हैं तो एक बार इस संकल्ब के साथ में हमको भी इशारा कर दीए अपने दोनों हाँ उठा करके आप बताने का काम करिए अगर आप हमारे साथ में और जिस दरीके से जिस दरीके से आपने हाँ उठा करके हमको अपना समर्थन देने का काम किया है उससे हमारा होसला चार गुना बढ़ गया है और ये भी याद रखेगा कि आप बस्ती बस्ती एक ऐसी जगह है जहां के लोग ड़ते हो ड़ते नहीं है और यहां पर निडर लोगों की बस्ती है यह बस्ती जो है आम लोगों की नहीं है ये निटर लोगों की बस्ती है और जो लोग किसी के दवाओं में नहीं आते हैं किसी के उसमें नहीं आते हैं चाहे उनके उपर जितना हमले हो और जितना भी हमलावर हो आपके बीच में आपको यार होगा इसी बस्ती का इसी बस्ती में कभीर जो है, एक हंडों के बीच में एक नौज़मान साथी श्री कभी उतिवारी, कभी उतिवारी नाम का एक नौज़मान युवाः और nadज़े साथ में, कोई ऐसा कोई जाच कोई धर्म जोह किसी ऐसा बैक दी नहीं जो कि ये कह सके कि श्री कभीर सिवारी के साथ में हम नहीं थे हर बेक की उसके साथ में था और वो सब के साथ जुजारुपन के साथ में रहता था और उनके साथ में नौने जहुने का क्वाम करता था उनके अजिकारों के लिए लौता था और उसके उसकी हत्या होना ते, कितनी खूर तरीके से उसकी दिन दहाने हत्या और समख में कब्दी आती है लेकिन उसके साथ में कोई नया देहिए जब कि वो छात्रसंग का अध्यक्षना रहत्पा है और ये भार्दी जन्ता पार्टी है जब इसका चेहरा खोलने का काम करेंगे फर्द दर फर्द तो आप कोई कभीर तिवारी को कभी ही भूल सकते क्योंकि कभीर तिवारी को A.B.B.P. से जा करके और चात मसंग पर पहुंचे थे और R.S.S. में भी काम किया था और उसके बाद भी उनके परिवार्वालों को आज उसकी भाई हो चाहे पहन हो वो लो चारों पर खुंचे बिर रहे हैं और उनको कोई नयाए नहीं मिल रहा है वो एक ठाली उनकी मांग है कि आप जो है इसमें S.I.T. बठाली है आप इस तर्य की इंक्वाईरी करिये जो जिसंए जो सही चीज़ है वो सामने आ सके लेकिन उसकी इस बात भी नहीं माना जा रहा है और दूसरी तरह की इंक्वाईरी बठाली यहनके सांसर यहनके जो और मुक्त बार्तिया पार्टी के जो उसके पहले काम देते थे और जो जिनके लिए वो उसके 24 घंडे लोड़ने के लिए भी तैयार रहते थे कभी किवारी उन्हों ने उसका साथ उसके जाने के बाद उसका भी उसके परिवार का साथ छोड़ने का काम दिया और कोई भी उसके साथ में परिवार के साथ में नहीं खड़ा हुए है हमारे साथी लोग जब आंदोल नंचक रहाता है यहाँ पर तो नकुल दुबे और बाकी लोग उनके परिवारवालों के पास आये थे और खड़े हुए थे लेकिन आज वो लोई रहा हैं लेकिन हम उनको बताना चाहते हैं कि उनको अखेले लोई नहीं नहीं पड़ेगी उनको भर दी जन्दा पार्टी के लोगों ने जो ठोका देने का काम किया है और उनके परिवार वाले लोग जो आज घर घर भटक रहा हैं परिशान हो रहा है उनको परिशान होने की अब जरूरत नहीं है ये भूल जाएं, उमीद भी छोड़ें कि उनको भार्टी जन्ता पार्टी से कोई उनको नयाए मिलने वाला है ये वो पार्टी है जो की इस्तिमाल करती है और इस्तिमाल करने के बाद अगर अपने ही लोगों को छोड़ना पड़े तो एक सेकंड नहीं लेती है और वो छोड़ करके पीछी जन्ता पार्टी जन्ता पार्टी और इसी वे मैं उन लोगों के परिवार्वानों से कहना चाहता हूँ कि आप लोग जिन्त जरूर है आप अपनी लड़ाई लड़ा हैं लेकिन आप छह मैने का और इंतजार करिए छह मैने में अगली सरकार बहन मायंपी जी की बनने जा रही है और जब ये बहन मायंपी जी की सरकार बनेगी तो जितने भी दोशी उसमें हैं उनको छोड़ा नहीं जाएगा बख्षा नहीं जाएगा और उनको उनको परिवार को नयाय मिलेगा उनके जो भुज़र उपिता हैं उनको भी नयाय दिलाने के काम हम लोग करेगे हमारी सरकार करने का काम करेगी इसी के साथ मैं आप से पुना इस अमरोग के साथ में कि आप लोग अपनी वार अपनी कमर कस्वीजे और तादा समय नहीं बचाए सिर्फ तीन महिने बचें तीन महिने के बाद चुनाओ की घोशणा हो जाएगी और आपको चुनाओ के मैदान में आना पड़ेगा दो और रहा है खुरा लाँ कोई और राज कि शौर्टी लाँ रहा है या कि शुनाओ गणी में आना डाना प्रह बेघ्ञा की सुचने के काम मत और शजो क्यु बचार ऱहाने कर रहे हैं जब बचा-परोई इन से ही बजा करके अपनी पूरी ताकत लगाते हुए और आप लोग श्री राज़ पिशोर सिंग के साथ में ख़ड़े होते हुए हम लोगों के साथ में ख़ड़े होते हुए बहुजन समाज पार्टी के जो हमारे प्रत्याशी हैं जो आएंगे आपके पीच में उनके साथ में खड़़े हो करके और आप लोग बहुजन समाज पार्टी के हर प्रत्याशी को आप जिदाने का काम करिये और ऐसे पोटों से जिदाने का काम करियेगा कि बस्डी का नाम उद्तर प्रदेश में विधान सभा में इसलिए खूंगे कि 5 मी 5 विलांग सभाय जीत करके आई है, लेकिन रिकॉर्ड बनाने का काम किया है, जितने संक्या से बाउंटन समाज पार्टी के लोग बस्ती से जीते हैं, उत्ना उत्तर प्रदेश में कोई जीत चिद करके नहीं आया है, इसका रिकॉर्ड बनाने का काम क इसी के साथ में अपनी बात समाच करता हूँ, आपसे विदा लेता हूँ, जै दीन, जै भारत, जै परशना हूँ